अच्छा, यहाँ पर हम एक क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। All enzymes are required for condensation except polymerase, ligase, protease and rubisco. ठीक है, तो कौन सा एंजाइम है जो कंडेंसेशन में पार्ट नहीं लेता, यानी कि कंडेंसेशन के लिए रिक्वायर्ड नहीं है। तो यहाँ पर आप तो कहेंगे कि ये सर ये तो हमने पढ़ा नहीं है कि कंडेंसेशन में कौन सा एंजाइम काम आता है या फिर कौन-कौन से एंजाइम है जो कंडेंसेशन के लिए रिक्वायर्ड होते हैं। तो यहाँ पर वो बात ही नहीं हो रही, यहाँ पर आपके कॉन्सेप्ट को चेक किया जा रहा है कि कंडेंसेशन का कॉन्सेप्ट आपका क्लियर है कि नहीं है। तो यहाँ पर जितने भी एंजाइम्स गिवन हैं ये सारे एंजाइम्स आपके पढ़े हुए हैं, कहीं ना कहीं पर आपने इन एंजाइम्स को मतलब कि पढ़ा है। तो पॉलीमरेज़ आपने ये डीएनए के अंदर पढ़ा था, जैसे कि डीएनए पॉलीमरेज़, तो ये क्या करता है, डीएनए को आपस में ऐड करता है, दो डीएनए के मॉलिक्यूल्स को ऐड करता है। तो कंडेंसेशन का मतलब ही यही है कि दो मॉलिक्यूल्स को ऐड करके एक बड़ा मॉलिक्यूल्स बनाना। तो यहाँ पर ये पॉलीमरेज़ एक कंडेंसेशन का एंजाइम है, यानी कि कंडेंसेशन, अ, काज कर रहा है। उसके बाद है लाइगेज, तो लाइगेज भी एक ऐसा एंजाइम होता है जो मॉलिक्यूल्स को जोड़ता है। प्रोटीएज ये वो एंजाइम होता है जो कि एक हाइड्रोलाइटिक एंजाइम है जो प्रोटीन्स को तोड़ता है। तो अब यहाँ पर ये कंडेंसेशन के लिए रिक्वायर्ड नहीं होगा क्योंकि ये एक हाइड्रोलाइटिक एंजाइम है, यानी कि ये हाइड्रोलाइसिस के अंदर काम आएगा और ये मॉलिक्यूल्स को ब्रेक करेगा, ना कि मॉलिक्यूल्स को बनाएगा। तो यहाँ पर ये सी ऑप्शन जो है ये करेक्ट होगा। और रुबिस्को ये भी कार्बन की फिक्सेशन करता है, आपने बायो एनर्जेटिक्स के अंदर पढ़ा था। तो यहाँ पर ये कार्बन डाइऑक्साइड को ऐड कर रहा होता है, तो ये भी कंडेंसेशन के लिए रिक्वायर्ड है। यहाँ पर सिर्फ एक ही एंजाइम है जो कि है प्रोटीएज, जो कि कंडेंसेशन के लिए रिक्वायर्ड नहीं है, यानी।